हेलो वेल्कम टू माई यूटू चैनल दोस्तो आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं केदी में सामने वाला बेगती से किसी थाट पर्सन फीमेल के बारे में ये जानना हो कि जो काम उन्होंने पास्ट टाइम में स्टार्ट कर दिया है और अब तक चल रहा है और पता नहीं कब चलेगा लेकिन उसमें एक पर्टिकुलर डेट दिया हो ताइम दिया हो तो उसे मैं सामने वाला बेगती से किसी थाट पर्सन फीमेल के बारे में क्यूचन कैसे पूछूंगी और सामने वाला बेगती किसी थाट पर्सन फीमेल के बारे में आंसर कैसे देगा So guys, समझते हैं, suppose that मैं हाँ हूँ और आप मेरे सामने हो और मैं आपसे जानना चाहती हूँ किसी third person female के बारे में कि जो काम उन्होंने past time में start कर दिया है और अब तक चल रहा है और पता नहीं कब तक चलेगा लेकिन उसमें एक particular date दिया हो, time दिया हो तो मैं English में क्यूचन आपसे कैसे पूछोंगी और आप English में answer कैसे दोगे तो अब बताव आप दोस्तों मैं खुद को English में क्या बोलूँगी मैं बोलूँगी I और मेरे नजर से आप क्या हो जाओगे आप हो जाओगे U लेकिन मैं आपसे आपके बारे में नहीं जानना चाती हूँ मैं जानना चाती हूँ किसी third person female के बारे में तो मैं तो आपको बोलूँगी U लेकिन कोई third person female है तो मैं उसे क्या बोलूँगी मैं उसे बोलूँगी C So guys, अब हम इसका structure समझते हैं जैसे मैंने आपसे पूछा कि क्या वह सुपा से पढ़ रही है तो सबसे पहले मुझे इंग्लिस में क्या बोलना होगा मुझे इंग्लिस में बोलना होगा has been plus verb की fourth form plus object plus since before plus time और आपने answer दिया कि हाँ वह सुपा से पढ़ रही है तब आपको इंग्लिस में सबसे पहले क्या केना होगा सबसे पहले केना होगा येस फिर इसके बाद she has been plus verb की fourth form plus object plus since you are fourth plus time अब मैंनो दोस्तों कि आपने negative answer दिया कि नहीं वह सुपा से नहीं पढ़ रही है तब आपको इंग्लिस में कैसे बोलना होगा तब आपको इंग्लिस में सबसे पहले केना होगा फिर इसके बाद she has not been plus verb की fourth form plus object plus since you are fourth plus time so guys अब मैं हिंदी सेंटेंज बोलूंगी और आप इंग्लिस बोलने की कोशिस करना क्या वह सुपा से खाना बना रही है क्या वह सुपा से खाना बना रही है has she been cooking food since morning has she been cooking food since morning हाँ वह सुपा से खाना बना रही है yes she has been cooking food since morning yes she has been cooking food since morning नहीं वह सुपा से खाना नहीं बना रही है no she has not been cooking food since morning no she has not been cooking food since morning क्या वह पाच घंटों से पड़ रही है क्या वह पाच घंटों से पड़ रही है has she been studying for five hours has she been studying for five hours हाँ वह पाच घंटों से पड़ रही है हाँ वह पाच घंटों से पड़ रही है yes she has been studying for five hours yes she has been studying for five hours नहीं वह पाच घंटों से नहीं पड़ रही है नहीं वह पाच घंटों से नहीं पड़ रही है no she has not been studying for five hours no she has not been studying for five hours क्या वह दो घंटों से खेल रही है क्या वह दो घंटों से खेल रही है has she been playing for two hours has she been playing for two hours हाँ वह दो घंटों से खेल रही है हाँ वह दो घंटों से खेल रही है yes she has been playing for two hours yes she has been playing for two hours नहीं वह दो घंटों से नहीं खेल रही है no she has not been playing for two hours no she has not been playing for two hours क्या वह सुबह से टीबी देख रही है क्या वह सुबह से टीबी देख रही है has she been watching टीबी since morning has she been watching टीबी since morning हाँ वह सुबह से टीबी देख रही है हाँ वह सुबह से टीबी देख रही है Yes, she has been watching TV since morning Yes, she has been watching TV since morning नहीं, वो सुबह से TV नहीं देख रही है No, she has not been watching TV since morning No, she has not been watching TV since morning क्या वो छे घंटों से पढ़ा रही है? है वो छे घंटों से पढ़ा रही है? हाँ, वो छे घंटों से पढ़ा रही है Yes, she has been teaching for six hours Yes, she has been teaching for six hours नहीं, वच्छे घंटों से नहीं पढ़ा रही है? नहीं, वो छे घंटों से नहीं पढ़ा रही है No, she has not been teaching for six hours No, she has not been teaching for six hours So guys, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और एदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक जरूर कर दे और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर ले थैंक्यू